नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपका स्वागत है crown immigration के यूट्यूब चैनल पर। तो आज की वीडियो है study in germany, उससे रिलेटेड हमारी जो कंप्रहेंसिव डिस्कशन रहेगी। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं ये कहूँगा, Crown Immigration को जर्मन टीचर की रिक्वायरमेंट है। अगर आपको जर्मन आती है, आप जर्मन बच्चों को पढ़ा सकते हैं, तो Crown Immigration आपका welcome करती है। आपको हम अपने ऑफिस में एक जर्मन टीचर की जॉब प्रोवाइड कर सकते हैं। तो अभी आते हैं study in germany. जर्मनी की हम एक्सक्लूसिवली Public Universities को डील करते हैं। हमारी नंबर ऑफ वीडियोस हैं हमारे चैनल के ऊपर study in germany, जिसमें हमने ऑलवेज एक ही चीज़ हर एक स्टूडेंट को रिकमेंड की है कि जर्मनी में जाना है, think about only public universities. उसके पीछे रीज़न क्या है कि फीस फ्री है। प्राइवेट वर्सेस Public Universities का क्या डिफरेंसेस है। प्राइवेट में फीस है कितनी, सेवन थाउजेंड यूरो से स्टार्ट होकर बीस हज़ार यूरो की है, डिपेंड आपके ऊपर है। पब्लिक में क्या है कि there is a entire totally free of cost है वहाँ की सारी की सारी बैचलर, मास्टर और पीएचडी तक की स्टडी। तो this is the first difference. Second, naturally है जो Public Universities है उनकी जर्मनी बेस्ड डिग्री होगी, जो प्राइवेट की है वो डिग्री यूके बेस्ड है, तो इसका भी डिफरेंस है। वहाँ के जो एम्प्लॉयर है, firstly they are giving the preference to the Germany based degree को, अगर आपने वहाँ पर जॉब करनी है। This is the third option instead of जो यूके बेस्ड आपकी डिग्री है। ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं टेक्निकल, वो टेक्निकल चीज़ें उन्हीं को मालूम है जो यहाँ पर काम करते हैं। आपको Public Universities को डील करने वाले बहुत ही एक्सेप्शनल लोग मिलेंगे मार्केट के अंदर। प्राइवेट के लिए तो आप यूनिवर्सिटी को किसी को डालो मेल, इमीडिएटली आपको रिप्लाई कर देंगे, आ जाओ जी, भेजो दो हज़ार यूरो, भेजो तीन हज़ार यूरो। तो अभी मैं प्रोसेस बताऊंगा कि हम किस तरीके से केस लेते हैं, बैचलर में कैसे जाना है, आपने मास्टर में कैसे जाना है। बैचलर में जाने के लिए बहुत सारी वीडियोस में मैंने बार-बार बताया है, हमारी बहुत सारी वीडियोस हैं जिनमें मैंने कंप्लीट प्रोसेस पर, आज की वीडियो में भी मैं कंप्लीट प्रोसेस पर। बैचलर वाले स्टूडेंट्स के लिए क्या है, बैचलर वाले स्टूडेंट्स के लिए जो दो चीज़ें मैंडेटरी हैं मैं बता देता हूँ। पहले पहले तो टेस्ट एज मैंडेटरी है, टेस्ट एज एपीएस भी है। टेस्ट एज एपीएस, एपीएस तो मैंडेटरी सब स्टूडेंट्स के लिए, टेस्ट एज मैंडेटरी है जिन्होंने बैचलर डिग्री करने के लिए वहां पे जाना है, चाहे प्राइवेट चाहे Public University में। एपीएस प्राइवेट के लिए भी लगेगा, पब्लिक के लिए भी लगेगा। तेरह साल की स्टडी है, डायरेक्टली आपको अगर तेरह साल मतलब बारह साल के बाद आपने एक साल और भी कॉलेज में लगाया हुआ है तो आपको डायरेक्टली बैचलर इंग्लिश टोट में जर्मनी में फ्री यूनिवर्सिटीज में मिल जाएगा। This is the first plus. अभी आप कह रहे हैं कि मेरे पास सर तेरह साल की स्टडी नहीं है तो लोग फिर प्राइवेट में चले जाते हैं, लेकिन उनके लिए मेरे पास ऑप्शंस हैं। उनके लिए क्या है, German language first, thereafter Studienkolleg, thereafter bachelor degree, ये ऑप्शंस हैं। अभी जर्मन लैंग्वेज बी टू तक सीखनी पड़ेगी, उसमें सिक्स टू नाइन मंथ लगते हैं। जो आपका फाउंडेशन प्रोग्राम है Studienkolleg, it will be a again depend one year.
तो ये करना पड़, फिर आपकी बैचलर डिग्री स्टार्ट होगी। अभी इसको कैसे एग्जाम्पशन कर सकते हैं कि तेरह साल की स्टडी कर लो, जहाँ जो जेई का मेन और एडवांस टेस्ट दे दो। जेई का मेन और एडवांस टेस्ट दिया है तो तेरह साल की स्टडी की जरूरत नहीं है, ना ही आपको फिर जर्मन लगेगी, ना ही आपको स्टूडेंट कोलीग लगेगा, तो आपको डायरेक्टली बैचलर में मिल जाएगी। हमारे पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं। अगर मैं आपको जर्मन स्टूडेंट कोलीग बैचलर भी देता हूं, वो भी Public Universities में दूंगा, आपकी जो जर्मन लैंग्वेज की जो फीस आएगी पंद्रह से दो हज़ार यूरो आएगी, वो भी पर मंथ सौ सौ यूरो, दो दो सौ यूरो करके देने हैं। वहाँ ही Public Universities के अंदर स्टूडेंट कोलीग फ्री रहेगा जो आपने फाउंडेशन करना है, और इसके अलावा बैचलर भी फ्री है, मास्टर भी फ्री है। ऐसे ऑप्शंस हैं हमारे पास। अभी डिपेंड फिर आपके ऊपर है, आप चाहते क्या हैं मास्टर के लिए। मास्टर वाले स्टूडेंट्स के लिए सबसे पहले आपकी जो एप्लीकेशंस हैं, either it is a direct application है और थ्रू यूनिवर्सिटी फर्स्ट ही चेक इट, ठीक है। उसके बाद बिफोर अप्लाइंग द केस आपको वहाँ के ग्रेडिंग सिस्टम के बारे में मालूम होना चाहिए। बीपीडी क्या है, ग्रेडिंग सिस्टम क्या है, वहाँ पर आ, मतलब जो ग्रेडिंग सिस्टम है आपको फोर मैक्सिमम है, फोर में से अगर 2.5 है, this is the positive profile जिसका एडमिशन आएगा। अभी जिसके 2.6, 7, 8, 3 आ जाते हैं, this is the weak profiles, इनके एडमिशन किस वे से लेने हैं उसके लिए भी Crown Immigration के पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं। ये बीपीडी है, ये वहाँ की ग्रेडिंग सिस्टम है, वो कन्वर्ट करते हैं कि इंडियन ग्रेडिंग सिस्टम को जर्मनी में कैसे कन्वर्ट किया जाए। आप नेपाली स्टूडेंट हैं, आप अफ्रीकन स्टूडेंट हैं, आप पाकिस्तानी स्टूडेंट हैं, आप श्रीलंकन स्टूडेंट हैं, आप यूएई के स्टूडेंट हैं, आपका आईबी बोर्ड है, तो आपके लिए क्या तेरह साल की स्टडी लगेगी? क्या आ, आपकी जो स्टडी है जीसीएसई बोर्ड से क्या तेरह साल चलेगा? ये भी वही टेक्निकल पर्सन बता सकता है जिसको नॉलेज है। आपके तेरह साल भी बच सकते हैं अगर आपकी एजुकेशन आईबी डिप्लोमा जहां जीसीएसई बोर्ड है जो यूके का है, जहां स्विट्जरलैंड का आईबी डिप्लोमा है, तब भी हम आपको प्लस पॉइंट दे सकते हैं कि आपके लिए अभी डायरेक्ट वहां पर इंग्लिश टोट में, जर्मन में मिल जाएगा Public University में फ्री ऑफ कॉस्ट, बट आपका कंसल्टेंट कितना कॉम्पिटेंट है। चलो अभी आप ऊपर आते हैं। तो अगर आपकी 2.5, 2.6, 7 आगे वीक है तो आपके लिए क्या है, वो किसका है? 2.5 मीन्स आपके बैचलर में 75% होने चाहिए, तब आपकी जो जर्मन की ग्रेडिंग है 2.5 बनती है। तो अगर आपकी इससे कम बनती है, अच्छा जो 2.4, 2.3, 2 बनती है, 1.5, वो पॉजिटिव प्रोफाइल्स हैं, उनके एडमिशन्स आएंगे ही आएंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन हम 2.6, 7, 8, 3 वालों को भी लेकर देते हैं, वो किस में है? जर्मन टोट में। तो जर्मन टोट में उनको मास्टर डिग्री में मिलेगा, लेकिन अभी जर्मन टोट में है तो जर्मन कहाँ से सीखेंगे? जर्मन भी हम आपको जर्मनी से ही सिखाएंगे, वही कैंपस में जहाँ पर आप जर्मन टोट मास्टर डिग्री करने के लिए जा रहे हैं, वो भी आपको इकोनॉमिकल पड़ेगा। जर्मन की जो फीस है बी टू लेवल तक आपकी पंद्रह से दो हज़ार यूरो से ज़्यादा नहीं आएगी, वो भी इंस्टॉलमेंट में देनी है।
ऐसे ऐसी चीज़ों के बेनिफिट अगर आपको कंसल्टेंट दो देता है जिसके थ्रू आप फॉरेन जा रहे हैं, तो मैं कहूँगा आंखें बंद करके उस कंसल्टेंट के थ्रू चले जाएं। ऐसे नहीं है कि फाइल लेकर ठंडे बस्ते में डाल दिया है, बस यही बता रहा आ रहा है एडमिशन, जा रहा है एडमिशन। ऐसी ऐसी लोगों की कंप्लेंटें आती हैं, ऊड़ा एड़ा नहीं आता और बातें करते जर्मनी जैसी कंट्री की, बाद में केस लेने के बाद फ़ोन उठाते नहीं है लोग, हाथ जोड़ के अपने डॉक्यूमेंट लेते हैं और डॉक्यूमेंट ओरिजिनल के नाम पे ब्लैकमेलिंग करते हैं और क्लाइंट से पैसे लेते हैं। जहां ना कोई ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है, ओपन ट्रांसपेरेंसी है, सब कुछ ओपन है। वीज़ा लगने के बाद पैसे लेने हैं, रजिस्ट्रेशन फीस हम जरूर लेते हैं या एडमिशन के बाद कुछ फीस लेते हैं। तो अगेन डिपेंड है कि आपका कंसल्टेंट कितना कॉम्पिटेंट है। उसके बाद जिस प्रोग्राम में आप अप्लाई कर रहे हैं वो आरसी है या नॉन आरसी है। आरसी क्या है, रिस्ट्रिक्टेड है या नॉन रिस्ट्रिक्टेड है। रिस्ट्रिक्टेड है तो फिर क्या प्रिकॉशन लेने, नॉन रिस्ट्रिक्टेड है तो आपको क्या बेनिफिट है, ये वो ही बता सकता है जिसको इसके बारे में नॉलेज है। देयर आफ्टर उसकी रिक्वायरमेंट क्या है उस प्रोग्राम की, क्या उस प्रोग्राम में कोई एक्सपीरियंस चाहिए, क्या उस प्रोग्राम में आईएल्स चाहिए या एमओआई के साथ भी अप्लाई कर सकते हैं। आईएल्स क्या वहां की Public University पीटी को प्रेफर करती हैं। जर्मनी में अगर आपने अपना Public Universities में वीज़ा डालना है तो मैं हर एक स्टूडेंट को यही करूंगा कि वो आईएल्स करें, क्योंकि 70 से 80% यूनिवर्सिटीज़ आईएल्स ही एक्सेप्ट करती हैं। तो मैं क्या एक ही यूनिवर्सिटी के अंदर अप्लाई करूंगा, क्या मैं पाँच छः यूनिवर्सिटीज़ में अप्लाई करूंगा, पाँच छः में डालूंगा तो क्या मैं जूनियर असिस्ट के थ्रू डालूंगा या डायरेक्ट भी डालूंगा। आपकी रिसर्च वहां की 200 यूनिवर्सिटीज है उसके ऊपर कैसी है, Public Universities के ऊपर, क्योंकि उसके ऊपर माथा खानी नहीं करनी है। तो आप ये लेकर चलिए जिन कंट्रीज में एडमिशन में इतना कंपटीशन है तो वीज़ा, वीज़ा में there is no any problem in Germany. अगर आपका Public University से एडमिशन आता है तो दे आर वेलकमिंग कि आ जाइए हमारे पास। तो ये वो नहीं है कनाडा हुआ, यूके हुआ, फॉर्म भरा, एडमिशन भेजा, एडमिशन आ गया, एप्लीकेशन डाली, वीज़ा आ गया। तो यहाँ पर ऐसे प्रोसेस करने पड़ते हैं। फिनलैंड जैसी कंट्री में एडमिशन लेने के लिए, जैसे यूपीएससी का, एसएससी का, बैंकिंग का एग्जाम है ना, उस जैसे एग्जाम क्लियर करने पड़ते हैं, तब जाकर एडमिशन मिलता है। वीज़ा में there is no any problem. हमें मालूम है कौन सी कंट्री आंखें बंद करके वीज़ा देती है जहां से आपका एडमिशन आए। तो क्या आपने वहां डालना है? तो सिर्फ आपने कहना कि मैंने जाना है यूके है, यूके की सिचुएशन देखना आने वाले टाइम में, हटते नहीं आप भी। आपने 15-16 लाख रुपए साल की फीस देके यूके जाना है, इंस्टेड ऑफ मैं कहूँ कि भाई आपकी फीस वहां से 25% ही लगेगी यूके से भी, तो आप वहां जाएं और पीआर उससे ज़्यादा इजी मिलेगी। फिनलैंड में जाना, वो कहता वो कौन सी कंट्री, मैं कहा कोई बात नहीं, वहां से फिर फोन करना कौन सी कंट्री है। तो आपका 3 साल की बैचलर है तो तब आपको क्या एडमिशन मिलेगा वहां पर, क्योंकि जर्मनी तो 4 साल की एडमिशन मांगती है। तो ये सारी की सारी, तो इसके अलावा तो अगर आपने मास्टर की हुई है, बैचलर के अलावा मास्टर की हुई है, तो क्या आपके बीपीडी में मास्टर के भी पॉइंट, अ, बनेगा, आपकी ग्रेडिंग वो किस वे से, अ, जूनियर से एवेल्युएट करती है। तो ये सारी की सारी टेक्निकल चीज़ें वही बता सकता है जो इन कंट्रीज में number of times, number of applications डालता है।
क्या एपीएस आने वाले टाइम में मैंडेटरी रहेगा? किसके लिए? यूनी असिस्ट के लिए। क्या यूनी असिस्ट विदाउट एपीएस आपके केस को आगे फॉरवर्ड करेगी यूनिवर्सिटीज में? नहीं करेगी। वो भी ये सारी नॉलेज Crown Immigration के फिंगर्स के ऊपर है कि हम आपका एपीएस किस वे से यूनी असिस्ट को भेजना है, दूसरे साइड में आपका क्या प्रोसेस करना है, आपकी वीज़ा अपॉइंटमेंट किस तरीके से लेकर देनी है, ये सारी की सारी चीज़ें Crown Immigration के फिंगर्स के ऊपर हैं। जैसे मैंने जर्मनी के बारे में एक्सप्लेन किया, ऐसे हमारी सारी कंट्रीज ऑन आवर फिंगर्स जिनको हम शेंगन में डील करते हैं। आपका जर्मनी में जाने के बाद आप एज ए स्टूडेंट हैं, क्या आपने अपनी स्पाउस के साथ डाल रहे हैं, क्या जर्मनी ठीक रहेगा आपके लिए? हम बताएंगे कि नहीं, ये गलती नहीं करनी। अगर आपने अपनी स्पाउस डिपेंडेंट बच्चों के साथ जाना है तो हम आपको वो कंट्री सजेस्ट करेंगे जहां पर आप अपनी स्पाउस डिपेंडेंट बच्चों के साथ जा सकते हैं। आप जर्मनी में जा चुके हैं, अपने पेरेंट्स का वीज़ा अप्लाई करना है या अपनी स्पाउस का वीज़ा अप्लाई करना है, तो जर्मन ए वन कहाँ से सीखनी है, कौन से स्टूडेंट्स को, कौन सी स्पाउस को ए वन एग्जम्प्टेड है, वो Crown Immigration ही बता सकता है। हमारा अपना जर्मन का लैंग्वेज सेंटर है जलंधर के अंदर, यहाँ पर हम अप टू ए बी वन तक सिखाते हैं। इवन वहाँ जाने के बाद या यहाँ से स्टूडेंट को लीग कैसे, सॉरी, आप अपना ओस बिल्डिंग को प्रोग्राम, वोकेशनल प्रोग्राम कैसे अप्लाई कर सकते हैं, ये सारे के सारे चीज़ें वही बता सकते हैं जिनको नॉलेज है। Crown Immigration के चैनल के ऊपर नंबर ऑफ जर्मनी से रिलेटेड वीडियोज़ अगर उनको भी देखना चाहते हो तो हमारे चैनल को ब्राउज करके देख सकते हैं। लास्ट में यही रिक्वेस्ट है, अगर आपको जो मेरी वीडियो अच्छी लगी उसको लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.